आप सभी का YouTube के Study Tips में आप सभी का फिर से स्वागत है। आज हम लोग फिर से JPSC क्रैश कोर्स के अकॉर्डिंग हम लोग मांझी परगना या संथाल शासन व्यवस्था हम लोग देखेंगे, जो कि हमारे एग्जामिनेशन के व्यू से बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और हम लोग सिर्फ उसी इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट टॉपिक के ऊपर ही हम लोग बात करेंगे। यानी कि यहाँ पे एक वन लाइनर वे हम लोग यहाँ पे सीखेंगे कि वन लाइनर वे से हम लोग कितने टॉपिक्स को हम लोग कवर कर सकते हैं। और चूँकि बहुत ज़्यादा एक्चुअली जब हम लोग के पास कम समय रहता है तब हम लोग क्या करते हैं कि पूरा बुक को पढ़ना हम हमारे लिए पॉसिबल नहीं होता है। तो हम लोग क्या कर सकते हैं कि रिव्यू के माध्यम से जो भी सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आता है उसके उसके साथ हम लोग यहाँ पे क्लासेस में आपको यहाँ पे बताते हैं। तो चलिए जल्दी से स्टार्ट करते हैं इस सेशन को। और JPSC क्रैश कोर्स अभी तक आप लोगों को आ, हमेशा हम लोग इस माध्यम से यानी कि इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से आपको दिखाते आए हैं और बताते आए हैं और समझाते आए हैं। तो इसमें आप ज्वाइन करके रहिए, आपको बहुत ही फ़ायदा मिलने वाला है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मांझी परगना या संथाल शासन व्यवस्था क्या है। संथाल झारखंड के प्रमुख आदिवासियों में से एक है। जैसा कि हम लोग जानते हैं संथाल झारखंड के प्रमुख आदिवासियों में से एक है, ठीक है। वैसे तो यह झारखंड के विभिन्न भागों में यानी कि विभिन्न भागों में ये निवास करते हैं, लेकिन बहुसंख्य संथालों का निवास स्थान संथाल परगना है, जिसके नाम से इनको पूरा संथाल परगना के इस जगह को संथाल परगना का नाम से जाना जाता है। हम लोग एक दिन मैप का भी क्लास पढ़ेंगे और उस मैप के अकॉर्डिंग भी हम लोग देखेंगे कि कहाँ पे कौन सी जाति की सबसे ज़्यादा निवासी होती है, मतलब कौन से जाति किस जगह पे निवास करते हैं, हम लोग एक मैप के द्वारा भी पढ़ेंगे। तो बहुत ही जल्द हम लोग मैप के क्लासेस भी यहाँ पे लाने वाले हैं, जो कि डायरेक्ट JPSC जो दे रहे हैं, JPSC जो दे रहे हैं या JSSC की जो तैयारी कर रहे हैं उनके लिए हंड्रेड परसेंट यहाँ पे एफिशिएंट होगा और बहुत ही हेल्पफुल साबित होगा यहाँ पे, ठीक है। अभी हम आगे बढ़ते हैं। नवीनतम जनगणना के अनुसार, नवीनतम जनगणना के अनुसार तो हम जनगणना से याद आया एक बात कि ये हाल ही में कौन से ईयर में जनगणना हुई है, उस ईयर का नाम आप नीचे कमेंट जरूर करेंगे। और अभी भविष्य में कब होने वाली है जनगणना, ठीक है, वो दोनों का कमेंट करेंगे क्योंकि इस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। इस जनगणना के अनुसार, मतलब जो अभी न्यूएस्ट जनगणना है, कुल जनसंख्या, इसकी कुल जनसंख्या लगभग 24 लाख है। यानी कि जो संथाल हैं, संथाल आदिवासी जो हैं वो 24 लाख के करीब हैं, जो झारखंड के आदिवासियों में सबसे बड़ी संख्या है, याद रखिएगा। यानी कि वैसा कौन सा जनजाति है जो कि झारखंड के आदिवासियों में सबसे ज़्यादा संख्या रखती है, तो आपका आंसर होगा संथाल, याद रखना है, ठीक है।
ओके, संथालों की पारंपरिक स्वशासन व्यवस्था काफ़ी प्रचलित है। इसकी जो पारंपरिक स्वशासन व्यवस्था है वो काफ़ी प्रचलित है हमारे झारखंड में और पूरे देश में भी, ठीक है। अभी तो संथाल जो है, ये जो जनजाति हैं, जाति हैं, ये तो विश्व में प्रचलित भी हो रहे हैं धीरे धीरे, ठीक है ना। आगे आते हैं। <clears throat> अपने सामाजिक जीवन को सुरक्षित तथा संगठित रूप से चलाने के लिए प्रत्येक गांव में प्रशासकीय एवं धार्मिक प्रधान होते हैं। जैसा कि हम लोग जानते हैं कि कोई भी शासन व्यवस्था को जब हम लोग चलाते हैं, कोई भी शासन व्यवस्था हमारे साथ जब भी होती है तो क्या होता है कि हमारे शासन व्यवस्था को चलाने के लिए कुछ हेड्स होते हैं, कुछ लोग होते हैं जो कि कारगर होते हैं इसके पूरे प्रशासन को चलाने के लिए। तो वो कौन-कौन से होते हैं उनके बारे में भी हम लोग यहाँ पे चर्चा करेंगे। तो चलिए देखते हैं। अपने सामाजिक जीवन को सुरक्षित तथा संगठित रूप से चलाने के लिए प्रत्येक गांव में प्रशासकीय एवं धार्मिक प्रधान होते हैं जो निम्न प्रकार के हैं। जैसे संथाल या majhi pargana shasan व्यवस्था जब हम लोग पढ़ रहे हैं तो निम्न प्रकार के हैं। मांझी हुए जो कि प्रधान कहलाते हैं, ठीक है, शासन व्यवस्था का। प्राणिक है, गोड़ैत है, जोग माझी है, जोग प्राणिक है, भागदो प्रजा है, लासेर। अभी हम लोग सभी के बारे में समझेंगे कि ये इनका काम क्या है, एक्चुअल में इनका काम क्या होता है। इनको तो प्रशासन व्यवस्था में रखा जाता है, प्रशासन व्यवस्था का इनको हेड बनाया जाता है, या वो जो भी इनको कार्यभार दिया जाता है उसके बारे में भी हम लोग अभी समझेंगे। आठवां नंबर में है नायके, देश माझी या मोड़े माझी इसको कहा जाता है। मोड़े माझी के नाम से ज़्यादा आप लोग प्रचलित सुने होंगे नाम, ठीक है। परगनैत, इसके बाद सुसारिया, चौकीदार और दिशोम परगना। ये सब सारे जो भी हैं ये धार्मिक और प्रशासकीय प्रधान हैं जो कि संथाल शासन व्यवस्था या majhi pargana शासन व्यवस्था को चलाने में हेल्प करते हैं और इसका संगठन जो बनाते हैं उसके रूप में उनको एक जोड़ के रखते हैं, ठीक है। सभी का कुछ न कुछ सामाजिक जीवन से रिलेटेड प्रशासकीय दायित्व है या तो धार्मिक दायित्व दिया गया है। तो वो क्या क्या है हम लोग एक एक करके देखेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे मांझी प्रधान। मांझी गांव का प्रधान होता है, याद रखिएगा। मांझी जो है वो गांव के, पूरे गांव के प्रधान होते हैं। यह गांव के आंतरिक और बाह्य दोनों प्रकार की शासन व्यवस्था हेतु गांव का प्रतिनिधित्व करता है। यानी कि गांव में जो विचार विमर्श होगा वो तो है ही, साथ ही कोई सजेशन गांव से बाहर ले जाने के लिए या बाहर का सजेशन अंदर लाने के लिए अनेक प्रकार के जो भी व्यवस्था होती है उनको देख रेख निगरानी करने के लिए प्रधान का सिलेक्शन होता है और यही प्रधान उनका यानी कि मांझी करते हैं।
मांझी गांव का प्रशासनिक प्रशासनिक एवं न्यायिक मुख्य होता है। अभी मैंने बताया, यानी कि कोई भी तरह का सलाह लेना, प्रशासनिक दायित्व देना, सारे इनके अकॉर्डिंग होता है, यानी कि इनके अंडर में होता है। और साथ ही साथ कोई विचार विमर्श या न्यायिक कुछ प्रक्रिया होता है तो भी ये मांझी ही उनका लीड करते हैं, मांझी के ही लीडिंग से होता है वो चीज़, ठीक है। उसे लगान लगान लेने का अधिकार है तथा उसे लगान लेने का अधिकार है, लगान लेने भी का भी अधिकार है कि आप अगर कोई दायित्व दे रहे हो किसी को, कोई भी आप उस प्रकार का आप लगान के लिए कुछ भी अलाउ कर रहे हो या रूल्स रेगुलेशंस बना रहे हो तो सब मांझी प्रधान के अंडर से होता है। प्राणिक क्या है वो हम देखते हैं कि ये प्राणिक क्या है, ये भी गांव का एक प्रमुख सदस्य होते हैं, ठीक है। इन्हें उप मांझी का दर्जा दिया जाता है, यानी कि मांझी मांझी के नीचे वाला पोस्ट जो होता है उसको हम लोग प्राणिक कहते हैं, ठीक है। इनको उप मांझी भी कहा जाता है, याद रखना है, ठीक है। उप मांझी यानी कि कभी मांझी की एब्सेंटी हुई तो हमेशा प्राणिक इनके जगह पे आके वो फैसला करेंगे या प्राणिक उस समय टेम्पररी वो कार्यभार या पद संभालेंगे। मांझी की अनुपस्थिति में प्राणिक ही मांझी का काम देखता है, अभी मैंने बताया, ठीक है। प्राणिक किसी अपराध के मामले में दंड निश्चित करता है, याद रखिएगा। अगर कोई भी व्यवस्था गांव में कोई भी उस तरह का चर्चा हो रहा है या कोई भी तरह का आपका शासन व्यवस्था के ऊपर में काम चल रहा है या कोई भी आ, वैसा विचार विमर्श हो रहा है या कुछ सॉल्यूशन निकल रहा है, ठीक है, आपराधिक मामले का कुछ भी सुनवाई हो रहा है, तो प्राणिक क्या करते हैं, ये है जो दंड निश्चित करते हैं कि जो भी दोषी पाए जाएंगे उनको क्या दंड दिया जाएगा, ठीक है। तो इसका काम भी प्राणिक करते हैं। दंड वही माना जाता है जो प्राणिक द्वारा निश्चित किया जाता है, याद रखिएगा, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो प्राणिक के बारे में हम लोग इतना कुछ जाने, जितना भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है हम लोग पूरे बुक से निकाल के निचोड़ के हम लोग ला के आपके सामने रखते हैं। अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया हो और आपको अगर क्लास अच्छा लग रहा हो तो लाइक कर दीजिए इसका, और सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा, क्योंकि बेल आइकन जैसे आप प्रेस कीजिएगा आपको अगला क्लासेस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा, ठीक है। गोड़ेत क्या होता है, गोड़ेत मांझी के सचिव के रूप में काम करते हैं, ठीक है, मांझी के सचिव के रूप में काम करते हैं गोड़ेत। मांझी के कहने पर गांव में बैठकी करने के लिए ग्रामीण को सूचित करते हैं, यानी कि मांझी का जो ऑर्डर होगा, मांझी का जो ऑर्डर होगा वो उनके सचिव को मिलेगा कि आप जाइए ये इन्फॉर्मेशन पूरे गांव वाले को दीजिए, या किसी विशेष शासन व्यवस्था के जो अधिकारी है उनको देना है तो वो भी देंगे। हर एक काम सचिव का होता है, मांझी का कुछ भी देखरेख का या कोई भी व्यवस्था से रिलेटेड कुछ भी पढ़ने लिखने वाला काम, कुछ भी इस तरह से सचिव क्या करते हैं, उसका देखरेख करते हैं और साथ ही साथ जो भी ऑर्डर आता है वो बैठकी के लिए यानी मीटिंग्स वगैरह के लिए वो ग्रामीणों को सूचित करते हैं कि कब लगेगा मीटिंग, कहाँ बैठना है, किस विषय में चर्चा होगा, सब बताते हैं लोगों को। इसके अलावा गांव के पाठ पूजा में खजांची का काम भी करता है, ठीक है, याद रहेगा। चंदा इकट्ठा करता है, पर्व त्योहारों के बारे में गांव को सूचना देता है। डेफिनेटली हम लोग जानते हैं कि कोई भी एरिया में जब भी कोई भी गांव हुआ उसका एरिया में कभी भी कोई भी मेला वगैरह लगता है तो जितने भी राशि वगैरह धनराशि वगैरह सब पर्व त्यौहार का ये जितने भी होता है गांव, पूरा गांव एक साथ मिल के मनाते हैं, हम लोग जानते हैं। इसलिए गांव का थोड़ा सा यूनिक होता है ये सब चीज़, है ना। तो इसके लिए चंदा इकट्ठा वगैरह इन्हीं के अंडर में होता है, यानी कि गोड़ेत जो है सचिव, मांझी के सचिव, इन्हीं के अंडर में जाके चंदा भी इकट्ठा होता है। कितना चंदा लेना है, क्यों लेना है, इसका ब्यौरा कहाँ रखना है, कहाँ पे खर्च करना है, वो सब चीज़ सचिव के अंडर में होता है। गोड़ेत पूरे गांव की जनसंख्या एवं परिवार की जानकारी रहती है। मतलब गोड़ेत जो है वो तो सचिव हैं तो उनको पता ही होना चाहिए कि कितनी जनसंख्या है, परिवार क्या है, कहाँ कौन से कितने जनसंख्या है, परिवार में कौन कौन रहते हैं, है ना। तो ये सब सचिव को ये सब के बारे में जानकारी होगा। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि और भी जोग मांझी, जोग मांझी क्या है, मांझी के उप सचिव होते हैं। देखिए अभी हम लोग दो चीज़ पढ़े, एक मांझी पढ़े, एकदम माइंड में बना के रखना, मांझी के अंडर में उप मांझी एक होते हैं, उप मांझी जिनको हम लोग क्या बोलते हैं, जल्दी से कमेंट कर दीजिए आप नीचे, ये डैश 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 में छोड़ देता हूँ क्योंकि अभी जस्ट मैंने बताया। फिर मांझी का एक सचिव होता है, अभी उनको हम लोगों ने क्या बोला वो भी आप नीचे कमेंट कीजिए। और इसके बाद इनके नीचे एक रहता है पदाधिकारी जो कि इसका उप सचिव रहता है, मांझी का उप सचिव रहते हैं जो कि सचिव के एब्सेंटी में ये काम करेंगे, इन्हीं को बोला जाता है जोग मांझी। याद रहेगा सभी को। चलिए आगे बढ़ते हैं। इनका क्या काम होता है, गांव की शादी विवाह का हिसाब किताब जोग मांझी के पास रहता है, किनका शादी होना है, कब शादी होना है, ठीक है। और उनके शादी ब्याह में कुछ वैसा खर्च वगैरह अगर उन गांव के प्रधान अगर निभाना चाहेंगे तो ये वगैरह वो सब का हिसाब किताब रख के उनका देते हैं। तो ये सब का ब्यौरा खास करके जोग मांझी यानी कि उप सचिव, मांझी के उप सचिव रखते हैं। ये युवाओं का नेता भी है, ऑब्वियसली सब बात है, ये उप सचिव हैं, गांव के शादी ब्याह का देख रेख करते हैं तो युवाओं का नेता भी कहलाते हैं ये, ठीक है। शादी ब्याह में लड़का लड़कियों का नेतृत्व भी करता है, मतलब एक होता है ना कि लड़के की तरफ से भी रहेंगे और लड़कियों की तरफ से रहेंगे, तो वो क्या होगा, दोनों का हैंडल करेंगे। तो ये किनका काम रहता है, जोग मांझी, क्योंकि इनका काम ही रहता है कि शादी ब्याह का सारा हिसाब किताब ये रखेंगे, तो दोनों का नेतृत्व दोनों तरफ से ये बीच में रहते हैं कि इनका भी सपोर्ट करेंगे और इनका भी सपोर्ट करेंगे, ठीक है। शादी विवाह के विवादों में शादी विवाह जो होता है, अगर किसी तरह का झंझट हुआ तो चूंकि ये मीडिएटर का काम करते हैं, बीच में लड़की वाले का भी सुनेंगे और बॉय यानी कि लड़के वालों का भी सुनेंगे, और दोनों के बीच में ये खड़े होके ये विचार सुनाएंगे कि नहीं ये सही है, इस तरह होना चाहिए, वाद विवाद को सुलझाना चाहिए। तो ये काम करते हैं। अगर इनसे भी नहीं सुलझता है तो फिर ये जाएंगे डायरेक्ट मांझी को ये खबर करेंगे कि ऐसा मैटर है, ये नहीं सुलझ रहा है, आप इसके लिए पंचायती बिठाइए या पंचायत के बारे में बात कीजिए। आगे आते हैं और अग, अब अगर दूसरा हमारे पास जो यहाँ पे अधिकारी हैं वो है जोग प्राणिक। जोग प्राणिक क्या है? जोग प्राणिक उप जोग मांझी है। जोग मांझी क्या हो गया? असिस्टेंट का असिस्टेंट यानी कि सब असिस्टेंट हो गया मांझी का, है ना। उसके नीचे जो काम करते हैं ये क्या हो गया? मांझी की अनुपस्थिति में जोग प्राणिक ही कार्य संभालते हैं, ठीक है, याद रहेगा। जोग मांझी की उपस्थिति अनुपस्थिति में जब वो एब्सेंट रहेंगे। भागदो प्रजा क्या है? भागदो प्रजा गांव के कुछ प्रमुख सज्जन है जो गांव के प्रत्येक मामले मामले में विचार विमर्श के लिए सभा में उपस्थित रहते हैं। वो होता है ना थोड़ा सा एजुकेटेड लोग या थोड़ा सा अनुभवी पर्सन्स, कुछ ज़्यादा एक्सपीरियंस वाले पर्सन्स, है ना, कुछ पढ़े लिखे लोग अगर होते हैं तो उनको एक सदस्य एक कमेटी बनाया जाता है कि ये लोग हमेशा रहेंगे, कुछ भी फैसला वगैरह होगा तो ये सबसे राय विमर्श लिया जाएगा, विचार विमर्श इनसे किया जाएगा, राय लिया जाएगा कि ऐसा हो रहा है, इसको क्या करना चाहिए। इसके बाद हमारे मांझी क्या करेंगे, उनका फिर विचार करके बताएंगे, ठीक है। ये प्रत्येक टोला से एक दो लोग को उठा सकते हैं। प्रत्येक टोला जितना भी होता है, एक गांव में बहुत सारे टोले हो सकते हैं, एक दो तीन चार, अलग अलग टोले में एक एक लेते हैं, ठीक है। अब आते हैं लासेर टेंयोग टेंगोई, ठीक है। लासेर टेंगोई संगठनात्मक प्रमुख होता है जो ग्रामीण ग्रामीणों को बाहरी हमलों से सुरक्षा सुरक्षा प्रदान करता है। यानी कि आपके गांव है, गांव में कोई बाहर से ना है, मतलब कोई वैसा प्रॉब्लम ना क्रिएट हो जाए, बाहर से कोई आके आक्रमण ना कर जाए या बाहरी तरफ से कोई वैसा विचार विमर्श में प्रॉब्लम ना क्रिएट कर दे, तो वो संगठन के अनुरूप काम करते हैं। और जो लॉरेस्ट टेंगोई है वो क्या करते हैं, इनका सुरक्षा करते हैं। यानी कि इंटरनल जितने भी गांव के लोग हैं उनको बाहरी से सुरक्षा करते हैं, याद रखना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नायके। नायके क्या होता है? धार्मिक पूजा पाठ को संपन्न कराता है। जैसे हम लोग पंडित कहते हैं तो वो मांझी या संथाल व्यवस्था में ये आते हैं नायके, ठीक है। धार्मिक अपराधों के मामले पर अपना फैसला सुनाते हैं। यदि कोई किसी से भूल हो गई, गलती हो गई, धार्मिक अनुष्ठान में कोई विघ्न डाल दिया या किसी प्रकार का वैसा प्रॉब्लम हुआ, तो धार्मिक पूजा पाठ से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम्स होता है ये सुलझाते हैं। अगर इनसे नहीं सुलझेगा तो फिर वो आपके मांझी थाना में वहाँ पे वहाँ पे जाएगा। ठीक है, इस तरह से प्रोसेस होता है। ठीक है, तो ये धार्मिक पूजा पाठ को संपन्न करते हैं। ये गांव के अंदर जितने भी देवी देवता हैं उनका पूजा पाठ करते हैं। गांव के जितने भी लोग हैं अपने घर में अगर पूजा करना चाहे तो नायके से संपर्क करते हैं। ठीक है, अब आते हैं हम लोग देश मांझी। जैसे हम लोग पंडित जी से कैसे संपर्क करते हैं कि पंडित जी हमारे घर में पूजा है, आप आगे कर दीजिए, आज लक्ष्मी पूजा है, कल विष्णु पूजा होगा, कल इस तरह करके जितने भी है, तो उसी तरह करके ये भी अपने पूजा पाठ में अपने गांव के देवी देवता जो भी धार्मिक मान्यता है उनको फुलफिल करते हैं। अब आते हैं देश माझी या मोड़े माझी के बाद। देश माझी या मोड़े माझी पाँच से आठ गांवों के मांझियों को देश मांझी कहा जाता है। पाँच से आठ बड़े बड़े गांव जो होते हैं जिसमें मांझी रचे, जैसे इनका हेड हो गया मांझी ये, फिर इनका हेड हो गया ये मांझी, तो इन सभी को मिलाते हैं तो ये समूह जो होता है इसी को बोला जाता है देश मांझी। क्योंकि हम लोग जानते हैं जैसे बहुत सारे राज्य मिलके एक बड़े से देश बनते हैं, देश बनते हैं ना, अब सबका सीएम हेड हुए, सबके सीएम हेड हुए, तो सबके सीएम के समूह को जो बोलेंगे, तो उसी तरह यहाँ पे भी सबके मांझी, सभी गांव के अलग अलग जो भी गांव है, पाँच से आठ गांव के हेड जो होते हैं मांझी, उनका समूह को हम लोग बोलते हैं मोड़े मांझी या देश मांझी। ठीक है, यदि किसी मामले का फैसला मांझी नहीं कर सकता, अगर मान लीजिए इस गांव में ये फैसला मांझी से नहीं हो पाया, विवाद और भी बिगड़ गया, तो फिर वो जाता है मोड़े मांझी यानी कि देश मांझी के पास, और वहाँ पे सभी विशिष्ट मांझी गण वहाँ पे बैठे हुए रहते हैं और वो सभी आपस में विचार विमर्श करके फिर वो फैसला सुनाएंगे। ठीक है, यानी कि पाँच से छः गाँव, पाँच से आठ गाँव, तो पाँच से आठ मांझी हो गए, पाँच से आठ मांझी का वो समूह होगा। ठीक है, तो इस इससे मोड़े मांझी भी कहा जाता है। ये तो हो ही गया, देश मांझी या मोड़े मांझी दोनों समझ में आ गया। आगे बढ़ते हैं हम लोग। परगनैत, परगनैत पंद्रह से बीस गांवों के बीच एक परगनैत होता है। जैसे अभी हम लोग देखें कि बहुत सारे गांव, जैसे होता है ना बहुत सारे गांव, जैसे परगना का आप लोग नाम सुना है, तो उसी का यहाँ पे परगनैत बोला जाता है। इन, इन लोगों ने अपने भाषा में परगनैत का नाम दिया है। यहाँ पे क्या होता है, पंद्रह से बीस गांवों को मिला के एक परगनैत बोला जाता है और यह गांवों के मांझियों का प्रधान होता है। यानी कि पंद्रह से बीस गांवों का सबसे बड़ा प्रधान जो होगा वो परगनैत, याद हो गया होगा। ठीक है, जिसका मामला देश मांझी यानी कि पाँच से आठ मांझियों के बीच में भी अगर सॉल्व नहीं हुआ तो वो फिर परगनैत के पास जाएंगे। ठीक है, फिर उनका मामला का निपटारा वहाँ पे होगा। ठीक है, आगे चलते हैं हम लोग सुसारिया में। सुसारिया ये सभा को सुचारू रूप से चलाते हैं। कोई भी सभा जब होगा तो उसको सुसारिया वो सुचारू रूप से चलाएंगे। यह पद, यह पद सभी क्षेत्रों में नहीं होता, यानी कि सभी क्षेत्रों में नहीं होता है। जो भी विशिष्ट कभी वैसा आ, सभा बुलाया जाता है तो उस क्षेत्र में होता है, ज़्यादातर जिस विशिष्ट क्षेत्रों में ये किया जाता है, ठीक है। आते हैं चौकीदार। चौकीदार से तो आपको समझ में ही आ रहा होगा कि चौकीदार क्या होता है। चौकीदार या मांझी के आदेश पर अपराधी व्यक्तियों को गिरफ्तार करता है। ये इनका सुरक्षा से रिलेटेड है, है ना, सुरक्षा से रिलेटेड इनका काम है। और ये कुछ भी दोषी व्यक्ति होता है या आपराधिक व्यक्ति होता है, जो भी कोई गलत काम करते हैं तो उनको पकड़ने का काम करते हैं, ठीक है। यह पद कोई पारंपरिक नहीं है, ये एक पद है, सुरक्षा के व्यू से इसका एक पद बनाया गया है, ठीक है। कोई पारंपरिक पद नहीं है कि होना ही चाहिए, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। आते हैं दिशोम परगना में। कुछ क्षेत्रों में सभी परगनातों के, परगना तो अभी हम लोग पढ़े ना पंद्रह से बीस गाँव, ठीक है, पंद्रह से बीस गांव के जो हेड हुए हैं वो परगना। तो कुछ क्षेत्रों में सभी परगनातों के ऊपर एक दिशोम परगना होता है। मतलब अब कुछ कुछ अलग अलग, जैसे एक परगना हो गया, एक दूसरा परगनायत हो गया, फिर इनको मिला के एक जो हेड हो गया उसको फिर बोला जाता है दिशोम परगना, परगना, ठीक है ना, दिशोम परगना, समझ में आया, ठीक है। कोई भी मामला परगनातों द्वारा नहीं निपटाया जाता तो ऐसे मामले को फिर दिशोम परगना के पास लाया जाता है। गांव को संभालने के लिए ये अपने आप में एक कैबिनेट है, कैबिनेट है, सही बात है, बहुत बड़े बड़े प्रमुख प्रमुख अधिकारियों का ये परगनात में यहाँ पे फिर चर्चा होगा, ठीक है। भागदो प्रजा को छोड़कर शेष सभी पदाधिकारियों को गांव की ओर से जमीन मिली रहती है, भागदो प्रजा को छोड़कर, क्योंकि भागदो प्रजा क्या है, जनरल एक प्रजा है जो कि टोला टोला से उठा के लिया जाता है कि आप थोड़ा सा रिस्पेक्टेड पीपल हो, आप थोड़ा सा रिस्पेक्टेड लोग हो, तो आप आइए हमारे पंचायत में, थोड़ा सा आप भी राय परामर्श और राय विचार रखिए कि ये चीज़ सही रहेगा, कुछ आप भी आइडिया दीजिए, ठीक है। तो इनको छोड़ के बाकी जितने भी पदाधिकारी है सभी को ज़मीन मिली रहती है, गाँव के ओर से इनको ज़मीन मिलता है, ठीक है। तो यहाँ तक आपको टोटल आपने देख लिया कि पूरा संथाल शासन व्यवस्था या Majhi Pargana शासन व्यवस्था क्या है, कौन कौन से कौन कौन से पोस्ट हैं इसमें, कौन कौन से अधिकारी रहते हैं, उनका अधिकार क्या है और उनको क्यों यहाँ पे बनाया जाता है इस तरह से, ठीक है। तो ये सारी शासन व्यवस्था को आप लोगों ने देखा और अधिक और भी <clears throat> क्लासेस इसी तरह के पाने के लिए आप हमारे स्टडी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और JPSC का पीटी स्पेशल बैच आप लोग ज़रूर ज्वाइन कीजिए, वो फ्री ऑफ कॉस्ट है यूट्यूब में। और इस चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। हमारे और भी अदर्स बैच है, अगर आप एसएससी का, रेलवे का, ग्रुप डी का, एनटीपीसी का या JPSC, बीपीएससी, यूपीएससीआई का, यूपीएसआई का भी एग्ज़ाम का अगर प्रिपरेशन कर रहे हो तो आप यहाँ पे ज्वाइन करके आसानी से आसान भाषा में आप यहाँ पे सीख सकते हैं, रिवीजन कर सकते हैं, अपना तैयारी कर सकते हैं। यहाँ पे बहुत ही आसानी से आपको आराम से मार्क्स कलेक्ट हो जाएगा जिस आइडिया से हम लोग यहाँ पे पढ़ाते हैं, ठीक है। तो चलिए बने रहिए हमारे साथ, नेक्स्ट क्लास में फिर मिलते हैं कुछ यूनिक टॉपिक के साथ और धीरे धीरे हम लोग सिलेबस को कवर करते जाएंगे। और स्टडी टिप्स को ज़रूर से ज़रूर लाइक कर दीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए, ठीक है ना, क्योंकि आपके सब्सक्रिप्शन से और आपके लाइक से और आपका कमेंट से हमें मोटिवेशन मिलेगा। और आप ये भी कमेंट कर सकते हैं कि अगला वीडियो आपको कौन सा टॉपिक पे चाहिए, कौन सा टॉपिक आपको चाहिए जिस पे अगला मतलब वीडियो बनाया जाए जो कि आपके लिए आसान भी हो और आपको ज़रूरत भी हो, ठीक है। तो बने रहिए हमारे साथ स्टडी टिप्स में, मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए जय हिंद, जोहार झारखंड एंड धन्यवाद।